हाई गाईज वालकूम बैक आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़दा स्वागत है गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 17.3 के फीचर्स को हम अपने पुराने डिवाइस में कैसे इंस्टाल कर सकते हैं जो की iOS 17 के अपडेट को सुपोर्ट नहीं करते हैं जिन में iPhone 6S और iPhone 7 और iPhone 7 Plus और iPhone 8, 8 Plus, iPhone X models आते हैं इन सभी डिवाइस में आपको iOS 17 का अपडेट का सुपोर्ट देखनी को नहीं मलता है बट फिर भी आप कुछ फीचर्स को इंस्टाल कर सकते हो अपने इन पुराने डिवाइस में इस वीडियो को वाच करके जैसे कि सबसे पहले iOS 17.3 के वाल्पीबर को आपको कैसे सेव करना है अपने पुराने डिवाइस में तो यहां आपको सबसे पहले तो वाल्पीबर सेंटर की आपको इंस्टाल करना है यह है इसका अप्लिकेशन का आइकॉन तो इस आपको इंस्टाल करेगा सबसे पहले इंस्टाल करने के बाद चलिए ओपन करते हैं यहां पर आप देख सकते हो बहुत से क्वालिटी के वाल आपको प्रोड करते हैं जैसे इस फौरपर की व पर ड Five-स जेज कर ऑपको यह ये डाउन बटन व्यां मञेर कई ऐसे डाउनोड कर रहा है तो आपको इसे डाउनलोड क्रना da HARRY करना है अपनी फूर्डो का प्लिकेशन में तो यहांपर यह है अपने वाल पेपर जो कि मैं कुरंट्री आइफोन 7 के उपर यूज़ कर रहा हूं अब आपने यहां पर नूटिस किया होगा कि iOS 17 के अपडेट में आपको बलरी नेस होम स्क्रीन का एफेक्ट देखने को मलता है तो यही सेम एफेक्ट आप अपने पुराने डिवाइस की उपर भी अपलाई कर सकते हो उसके लिए आपको इस आपको इस अपको इंस्टॉल करना है जिसका नाम है बलेर तो यह सेंटर वाली अप्लिकेशन है यह है इसका अप्लिकेशन का आइकॉन इसको अपने इंस्टॉल करना है इंस्टॉल करने के बाद ओपन करेंगे अपने डिवाइस में तो यह है इसका सिंपल सा इंटरफेस यहां पर आपको अपनी फोटो को ओपन करना है जो भी आपने सेव करी है यह है अपना wallpaper यहाँ पर आप चुका है यहाँ पर आप notice कर सकते हो कि इसके blur की ratio कितनी है इस वाले device में आप यहाँ से adjust कर सकते हो इसके blur की strength को बिल्कुल same to same हो चुके है अब आपको इसे save के button के उपर tap करना है और आपका यह wallpaper save हो चुका है आपके photos की application में अब open करेंगे इस blurry wallpaper को और share करेंगे और use as wallpaper और set करेंगे only home screen क्योंपर क्योंकि हमें home screen क्योंपर ही blurriness का effect चाहिए आप देख सकते हो यह है lock screen का wallpaper बिल्कुल same to same दोनों में और यहाँ पर home screen क्योंपर आपको दोनों में same to same bloodiness का effect देखने को मिल रहा है इन दोनों devices क्योंपर अब बात आती है lock screen क्योंपर जो widgets आपको देखने को मलते हैं iOS 17 की update में वह आप कैसे enable कर सकते हो अपने पराणे devices क्योंपर उसके लिए भी एक application है इस application को आपने इंस्टॉल करना है जिसका नाम है इसका home screen इसको long press करो और new paste की उपर जाकर आपको इसका screen shot करना है तुछ इस तरीके से screenshot करने के बाद आपको इस एप को open करना है विजी के application को एब आपको यहां से delete करना है एड़ वालबेपर की उपर ताब करो और इस पेपर को अपने Select कर लेना है जो कि मैं कर ड्र vigi को अपने सेडिक कर लेना है यहांपर आपको अपने लिजवार्ट को फाइंड आर्ट करना है यह है आपना फीत नहीं हमने Collectี Community lut और यहां पर आपको long press करके plus के button पर tap करना है वह swipe up करो और widget को select करके आपको यहां पर large widget के slot को add कर दिना है तो यह medium है यह भी medium है और यह वाला large widget का slot है तो कुछ इस तरही के से आप देख सकते हो यह जो widget है वो यहां पर add हो जुका है बिल्कुल same to same widgets आपको देखने को मल रहे हैं दोनों डिवाइसे के उपर इस तरीके से आप 17.3 के नए फीचर को अपने पुराने आइफोन में भी एड़ कर सकते हो आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी सो मलते हैं गाइस अगली वीडियो में अपने दोस्तों में भी जूश रहें इस वीडियो को ताकि व अब से कॉछ बने हो तु दिए च मैंने हैं लुछ नहीं कर तब चाह Radio